लेकिन दो देशों में दो देशों के प्रधान मंद्री में अगर कोई समवाध होता है तो मुझे रखता है उसमें कोई गुणा नहीं है लेकिन पाकिस्टान के साथ क्या समवाध हो सकता है यह पहली बात उससे पहले भी अट्रजी गए है और भी हमारे लोग जाके आए है वहाँ अचानक जिस तरह से ब्रधान मंत्री वहाँ पहुंचे है नवाज शरीप के जनम दिन को मुबारक देने के लिए मुझे लगता है यह यात्रा अचानक नहीं इस वकार से तई होती है उसरी बात जिस पाकिस्तान में कल हिंदुस्तान का सबसे बड़ा गुनेगार अपरादी दाउद इब्राहिम का भी जनम दिन मनाया जा रहा है बड़ी मात्रा में और जो न्यूज में देख रहा हूं उसके जनम दिन पर नवाज शरीप के बहुत से मंत्री बहुत से सांसर आर्मी के अधि अधिकारी ग्रिकेटर्स उसके जनम दिन पर मौजूद रहने वाजे हैं उसका मतलब क्या है क्या आज के मुलाकत के बाद जाउद इबराहिम को हिंदुस्तान की हवाले किया जाएगा अगर यह होता है तो हम शिवसेना आज की जो फेट है उसका स्वागत करती है